गाइस मुझे रैबिट की एक गंभीर समस्या पर कई लोगों का कमेंट देखने को मिल रहा था, जैसे अंजलिना जोली, इनका कहना है कि सर मेरी दो खरगोश हैं, एक 28 दिन की प्रेग्नेंट थी जिसका miscarriage हो गया था और आज एक 26 से 27 दिन के बीच की प्रेग्नेंट थी, उसका भी चार बच्चा बाहर आ गया, मरा हुआ है और अभी एक खरगोश इक्कीस दिन की प्रेग्नेंट है, क्या कहीं उसके साथ भी ऐसा ना हो जाए? Please help me sir ji, please, पहले भी आपने मेरी काफी हेल्प की है। और शिल्पी छाबरिया, इनका कहना है कि सर मेरी रैबिट चौबीस दिन की प्रेग्नेंट है, उसको ब्लीडिंग हो रहा है और मांस के टुकड़े जैसा भी बाहर निकल रहा, तो क्या मेरी मादा खरगोश मरने वाली है? इसे क्या हुआ है? नर के पास भी हमेशा रहती है, मैं उसे अलग भी नहीं रखती हूँ। और दलजीत सिंह कौर, इनका कहना है कि सर रैबिट का miscarriage क्यों होता है, प्लीज इस टॉपिक पर एक वीडियो जरूर बनाएं, आपकी मेहरबानी होगी, प्लीज प्लीज सर जी। तो गाइज आज हम लोग इस वीडियो में यही सब कुछ कम्प्लीटली देखने और जानने वाले हैं कि आखिर समय से पहले ही माँ खरगोश बच्चों को डिलीवर क्यों कर देती है, यानी उसका miscarriage क्यों हो जाता है और इस समस्या से हम कैसे अपने फीमेल रैबिट को बचा सकते हैं। तो गाइज अगर आपकी भी मादा खरगोश प्रेग्नेंट है तब आप भी इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, वरना जानकारी ना होने की वजह से ऐसी कोई भी समस्या हो जाने पर आपकी भी मादा खरगोश का miscarriage वगैरह हो सकता है, यानी गर्भपात हो सकता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आरके मौर्य और आप देख रहे हैं RK pet rabbit and animals. दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइस मैं खरगोश से संबंधित वीडियोज ही बनाता हूँ और आपको हमेशा यहाँ खरगोश के बारे में कुछ ना कुछ नई जानकारी देखने और सीखने को जरूर मिलेगी। तो चलिए गाइस ज्यादा बातें ना करते हुए सीधा मेन मुद्दे पर आते हैं और आज की वीडियो शुरू करते हैं। गाइस फीमेल pregnant Rabbit का miscarriage यानी गर्भपात होने का पांच मेन कारण होता है, जिसे सभी रैबिट लवर भाई बहन को जानना बहुत ही जरूरी है। तो आइए नंबर वाइज फटाफट एक के बाद एक जान लेते हैं। नंबर वन, हमेशा प्रेग्नेंट हो जाने के बाद नर मादा खरगोश को एक साथ रखना। गाइस कहने का मतलब है कि जब भी मादा खरगोश प्रेग्नेंट हो जाती है और आप हमेशा उसे नर खरगोश के साथ ही रखते हैं, तब नर खरगोश बार बार उसके साथ मीटिंग करने की कोशिश करता है और मादा खरगोश उससे दूर भागती है। ऐसे में वो एक दूसरे से फाइट कर सकते हैं या मीटिंग के दौरान मादा खरगोश के पेट में चोट वगैरह लग जाने की वजह से भी मादा खरगोश का miscarriage हो जाता है। इसलिए आप लोग ऐसी गलती कभी भी ना करें और हमेशा अपने pregnant Rabbit को मेल रैबिट से दूर रखने की पूरी कोशिश करें। नंबर टू, फीमेल रैबिट का कम एज में ही मीटिंग हो जाने पर। गाइस कहने का मतलब है कि जब मादा खरगोश का मीटिंग कम एज में ही हो जाता है और वो पूरी तरह से मेच्योर और एडल्ट नहीं हो पाती है, तब भी ऐसी काफी समस्याएं फेस करनी पड़ती है, क्योंकि उसका अंदरूनी विकास पूरी तरह से नहीं हुआ होता है, जिसकी वजह से बच्चे पूरी तरीके से नहीं बन पाते हैं। फिर ऐसी समस्या देखने को मिलती है और इस कंडीशन में मादा खरगोश की जान भी जाने का खतरा हमेशा बना ही रहता है। नंबर थ्री, ऊंचाई वगैरह पर रखने पर। गाइस कहने का मतलब है कि अगर pregnant Rabbit को कहीं ऊंचाई वगैरह पर उछल कूद करने के लिए रखा जाता है, यानी ऐसी जगह पर रखा जाता है जहां सीढ़ियां वगैरह हो या फिर टेबल, सोफा, मेज, कुर्सी, इन सब जगह पे अगर मादा खरगोश प्रेग्नेंट है और वो उछल कूद कर रही है, दौड़ रही है, तब भी ये सब समस्याएं आपको फेस करनी पड़ सकती है। इसलिए जहां तक हो सके pregnant Rabbit को समतल जगह पर ही रखने की ज्यादा कोशिश करें, जिससे उसके पेट वगैरह में झटके ना लगने पाए और उसका miscarriage ना हो। बाकी आप खुद ही समझदार हैं। नंबर फोर, फीमेल रैबिट के वीक होने पर। गाइस कहने का मतलब है कि जब मादा खरगोश का मीटिंग करवा दिया जाता है और वो मीटिंग ना झेलने की कंडीशन में रहती है, यानी कहने का मतलब है कि वो पूरी तरह से कमज़ोर रहती है या अंदर से स्ट्रांग नहीं हो पाती है या उसे गैपिंग वगैरह नहीं मिल पाता है और बार बार वो मीटिंग करती रहती है और प्रेग्नेंट हो जाती है, तब ऐसी कंडीशन में भी मादा खरगोश का miscarriage होने का चांस बहुत ज़्यादा रहता है। इसलिए आप लोग जहाँ तक हो सके अपनी मादा खरगोश का मीटिंग गैपिंग दे देकर ही करवाने की पूरी कोशिश करें। नंबर फाइव, खरगोश के आपस में फाइट करने पर। गाइस कभी कभी जब मादा खरगोश प्रेग्नेंट हो जाती है और वो कई खरगोशों के साथ रहती है और उसका किसी से झगड़ा होता है या खरगोश एक दूसरे से फाइट करते हैं या कोई भी बात हो जाती है, तब मादा खरगोश के पेट में चोट वगैरह लग जाने का खतरा बना रहता है। इसी कंडीशन में उसका समय से पहले ही ब्लीडिंग वगैरह होने लगता है। बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो जाने पर भी मादा खरगोश की जान जाने का खतरा भी बना रहता है। ऐसी कंडीशन में आप बिल्कुल भी देर ना करें और तुरंत किसी अच्छे वेट डॉक्टर को दिखाएं। जब भी आपको लगे कि आपकी फीमेल pregnant Rabbit ब्लीडिंग बहुत तेजी के साथ हो रहा है, वो मांस के टुकड़े जैसा कुछ गिरा रही है, तब आप एक बार ज़रूर किसी अच्छे वेट डॉक्टर के पास ले जाकर उसका ट्रीटमेंट करवाएं, वरना देर हो जाने पर भी प्रॉब्लम हो सकता है। बाकी गाइज आप खुद ही समझदार हैं। तो गाइज आप लोग इन्हीं छोटी छोटी बातों का ध्यान रखकर इजीली pregnant female Rabbit की केयर कर सकते हैं। और गाइज वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए गाइज मिलते हैं खरगोश से संबंधित किसी और नई वीडियो में खरगोश की किसी और नई समस्या पर बात करते हुए। तब तक के लिए जय हिंद।